Colors टीवी की पॉपुलर सीरियल Parineeti में हमने अब तक देखा कि परी राजीव के घर को छोड़कर जा रही होती है और राजीव की मां परी को रोकने की कोशिश करती है, जिससे कि बरनाला में उसकी इज्जत खराब ना हो। आगे राजीव की मां यहाँ तक कि ये भी कह देती है कि अगर तूने ये दहलीज लांघी तो उसके बाद कोई माफ़ी नहीं मिलेगी, और परी लांघ देती है और कहती है, मिल गया होगा आपको अपना जवाब। आगे राजीव की माँ ताई जी को कहती है कि परी में ऐसा क्या है और ऐसा क्या जादू कर दिया है जो आप उसी की तरफ ले रही हैं। और यहाँ पर ताई जी राजीव और राजीव की माँ को बहुत सुनाती है, बहुत भला बुरा कहती है। आगे हम देखते हैं कि राजीव की माँ अपने बेटे को भी बहुत सुनाती है और कहती है सब तेरे वजह से हुआ है और तू बहुत सेल्फिश है। और तभी राजीव कहता है कि ये सच है कि हमने परी के साथ बहुत गलत किया है, ये हमें मानना ही पड़ेगा। आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर परी मन ही मन सोचती है कि मैंने ये घर तो छोड़ दिया है, लेकिन इस घर को छोड़ने के अलावा मेरे पास कोई चारा भी क्या था और मैंने ये सब नीति के लिए ही किया है। एक बार मैं राजीव को माफ़ भी कर देती, लेकिन यहाँ पर नीति का भी सवाल है। वेल, इसी के साथ आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर जो राजीव है और राजीव की माँ दोनों परेशान होते हैं कि बरनाला कहीं परी ना चली जाए, जिससे कि उसकी इज्जत ना खराब हो जाए। वहीं आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर राजीव और राजीव की माँ बाहर आते हैं और ताई जी घर से बाहर निकालने की बात करते हैं राजीव को और वहीं उसकी माँ को भी। हालांकि यहाँ पर राजीव और राजीव की माँ गिड़गिड़ाते भी हैं। आगे हम देखते हैं कि परी को हॉस्पिटल से कॉल आता है कि जल्दी आने के लिए नीति की तबीयत काफ़ी ख़राब है और परी तय कर लेती है कि वो आज नीति को सब कुछ सच सच बता देगी। वेल, इसी के साथ आगे हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पर ताई जी राजीव को कहती है कि आज तुझे परी के दर्द का एहसास नहीं होगा, लेकिन जिस दिन तुझे नीति छोड़ेगी ना, उस दिन तुझे पता चलेगा कि आखिर परी किस दर्द से गुजरी है। अब ऐसे में देखना ये होगा कि क्या वाकई में नीति के सामने सच आ पाएगा, और जब सच आएगा तो क्या नीति छोड़ेगी राजीव को। जानने के लिए देखना ना भूले Parineeti. टेलीविज़न की Latest अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।